तो hello everyone, after a long time हम वापस आ चुके हैं अपने विचारों को शब्दों का रूप देने। एक वीक इतना बेकार बीता था, क्या बताऊं तुम सभी को। बिना चैप्टर के ऐसे लगने लगा था कि कुछ करने को है ही नहीं, बिना नहीं चैप्टर के लाइफ में से रंग गायब हो गए थे। बट फाइनली हमारे इंतजार के बाद one piece का chapter 1128 आ चुका है, यानी कई थ्योरीज को जन्म मिलने वाला और मुझे कुछ नए टॉपिक्स, क्योंकि मेरा धंधा बंद नहीं होना चाहिए। इस बार का चैप्टर मांगा रीडर्स को ऐसा लग सकता है कि कुछ खास नहीं है, बट इसी चीज को जब हम एनीमे में देखेंगे तो हमें पता चलेगा ये कितना ज्यादा अच्छा है। हम उस एडवेंचर को वापस से देखेंगे जिसे काफी टाइम से मिस किया जा रहा है। मिस्टीरियस वर्ल्ड में अजीबोगरीब चीजें होना, अपने इनिशियल फाइव के साथ एडवेंचर और मस्ती दोनों को एंजॉय करना, ये देखे काफी टाइम हो चुका है। तुम सभी जानते हो कि लास्ट आर्क ने किस तरह से हमारे एड्रेनलिन को बढ़ाकर रखा हुआ था। अगर तुम भी मेरी तरह उस एडवेंचर को वापस से देखने वालों में से हो, वो भी एकदम फ्री माइंड के साथ, तो कमेंट्स में बताओ एडवेंचर या फिर फाइट्स। तो इस चैप्टर में हमें sun god देखने को मिलता है। sun god नीका नहीं, sun god जाइंट। वो क्या बवाल है मैं आगे बताता हूँ, पर जितना हमने अपने लास्ट चैप्टर में देखा था वो सब कुछ इल्यूजन था, कुछ भी सच नहीं था। तभी उसमें इतनी सारी मिस्टेक, हर कोई अपने आप को ओडा से बड़ा समझने लगा था कि मैं तो पापा हूँ, दुनिया का पापा। ये चैप्टर सारी रिसेंट मिस्ट्रीज से पर्दा उठाता। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक भी, लाइक टारगेट तो पूरा करना बनता है। Chapter 1128 जिसका टाइटल है आरपीजी। आरपीजी बोले तो रोल प्लेइंग गेम, जो पिछले चैप्टर में स्ट्रॉयड्स को करना था पर उन्होंने करा ही नहीं, और मुझे भी करना था दूसरा वाला। इस बार के चैप्टर में खास है इसके दो कवर पेज, जिसमें नंबर वन पे आता है स्ट्रॉ हैट ड्रैगन के साथ वॉल्केनो में बारबेक्यू का मजा उठा रहे हैं, और सेकंड में स्ट्रॉ हैट ब्लैक कैट के साथ उड़ रहे हैं विजार्ड वाले रोल में, यानी एक मैजिशियन की तरह। इसी के साथ एक फाइनल कवर पेज भी है जो सेकंड वाले की तरह ही है, जहां पर स्ट्रॉ हैट विजार्ड कॉस्ट्यूम में हॉगवर्ड वाली और झाड़ू पर उड़ रहे हैं एक मैसिव ड्रैगन के साथ, यानी दोनों कवर पेज को कंबाइन करके एक आर्ट बनाया गया है। ये unique art cover pages one piece को ज्यादा खास बनाते हैं। चैप्टर कंटेंट एक तरफ और दूसरी तरफ है unique cover pages. Chapter start होता है बिग स्टेन कासल से। लास्ट चैप्टर में लूफी, जोरो और सांजी ने मिलकर usopp और नामी की जान बचाई थी और अब वो लोग कासल से बाहर निकल रहे हैं। सांजी नामी को उठाकर कासल से जंप करता है। जोरो, usopp और लूफी भी उसके पीछे है। जैसे ही वो सभी नीचे आते हैं वो देखते हैं कि पूरा का पूरा किंगडम ही लीगो पीसेस से बना है, जिसके बीच में यग्ड्रेसिल ट्री भी है। जोरो बताता है कि वो टाउन की दूसरी तरफ उठा था, लेकिन लूफी के जायंट रैबिट को हराने के शोर से वो सुनकर उसके पास आ जाता है। लूफी usopp से कहता है कि तुझे अकेले उस लायन को हरा देना चाहिए था, जिस तरह की उम्मीद हम भी उससे करते हैं। मगर usopp कहता है कि वो पैनिक हो गया था, उसके उठते उसके पीछे कैट पड़ गई थी। आगे उन्हें पता चलता है कि ये किंगडम एल्बाफ नहीं है, यहाँ पर हर चीज नॉर्मल साइज की है, आउटफिट ह्यूमन साइज की है, बस एनिमल जाइंट और ट्री तक लीगो पीसेस से बने हुए हैं। ये सारा काफी अजीब है। ये सभी टाउन में जाकर बाकी गुरु को ढूंढने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन सांजी क्लियर कहता है कि यहाँ पर दूर दूर तक रॉबिन डिटेक्ट नहीं हो रही, यानी सांजी के रेडार में नहीं हो रही है। सांजी के रेडार पर तो हम डाउट कर ही नहीं सकते हैं। ये लोग टाउन में आगे बढ़ते हैं।
तभी उन्हें आगे एक नॉर्मल साइज का आदमी मिलता है, बस उसका साइज नॉर्मल है, वो अमेरिकन स्टाइल बाइकर लग रहा है जो ग्रास हॉपर को अपना बाइक बनाकर बैठा है। वैसे काफी कूल लग रहा है। उसने बस ड्रेस जाइंट वाली पहनी, जिसे देखकर ये कंफर्म हो जाता है कि ये किंगडम एल्बाफ नहीं है। वो आदमी बताता है कि ये जगह है लैंड ऑफ गॉड्स, यहाँ पर हर चीज गॉड्स के अकॉर्डिंग होती है। ईयर गॉड वो रैबिट जिसका लूफी ने भरता बना दिया, स्पाइक गॉड वो हेजहॉग जो किसी काम का नहीं है, स्केट वो जाइंट कैट जिसे जस्ट लोग अभी लपेट के आ रहे हैं जो उस कासल में रहती है, और ये बंदा उसी का सर्वेंट है। वो आगे उस इंसिडेंट के बारे में बताता जो फॉरेस्ट में हुआ। फॉरेस्ट में ईयर गॉड को कोई भूंज कर खा गया, जिसे सुनकर लूफी को याद आता है अरे ये तो मैं था। नामी, जोरो और सांजी दूसरी तरफ देख रहे हैं और विसल बजाने लगते हैं कि हमें कुछ नहीं पता है, हम तो बस जस्ट पैदा हुए, अभी तो नामी का दूध पीना बाकी है। वो आदमी कहते हैं अगर तुम्हें भूख लगे तो तुम्हें टाउन में जाकर कुछ खाने को मिल जाएगा, बस कासल की दूसरी तरफ मत जाना। वहां पर sun god का टेम्पल है, जो भी वहां जाता है वो वापस कभी नहीं आता क्योंकि उसे फियरसम गार्डियंस गार्ड करते हैं। बस यही बोलने की देरी थी, लूफी और जोरो तैयार हो जाते हैं फाइट करने के लिए। इन दोनों कुछ करने को मना किया जाए वो ना हो, ये कैसे हो सकता है? ये सेल्फ इंडिपेंडेंट मैन जो ठहरे। लूफी फुल स्पीड में उस साइड भागता है, बाकी सभी लोग उसके पीछे भागने लगते हैं और सर्वेंट कासल में जाकर देखता है कि वो डिस्ट्रॉय हो चुका है। लूफी को भागते हुए आगे देखता है कि कोई सामने से आ रहा है, पर तभी वो एक इनविजिबल चीज से टकरा जाता है और कुछ टूट जाता है और वो एक जाइंट मिरर है। दी एंटायर सीनरी बस रिफ्लेक्शन है। लीगो टाउन के सभी लोग शॉक हो जाते हैं क्योंकि उनके ऊपर का आसमान क्रैक हो चुका था। उनके लिए कयामत का दिन था। लूफी जैसे ही आगे बढ़ता है वो फ्लोर पर गिर जाता है। मिरर के टूट जाने के बाद ये रिवील होता है कि ये सब कुछ एक मॉडल है जिसे एक जाइंट रूम में रखा हुआ है। पूरा किंगडम जिसमें ये लोग रह रहे हैं वो बस एक मॉडल जिसे बनाया गया है किसी के द्वारा। अंदर के लोगों के लिए ये एक दुनिया है और बाहर से ये बस एक फिश टैंक की तरह है कि देखो और मजे लो अंदर क्या हो रहा है। जिस तरह से हम फिश टैंक को देखकर खुश होते हैं कि अब मछली इधर गई उधर गई, पर फिश के लिए वो एक घर की तरह पोर्ट्रे कर रहा है। एक लाइक तो बनता है ऐसा सोचने के लिए। इस जाइंट रूम में सब कुछ जाइंट साइज का है, जाइंट टेबल, धागे रखे हुए बड़े बड़े, सिलाई मशीन है और बहुत सारे लीगो पीसेस जिनसे ये सब बनाया गया है। जिसने ये सब कुछ बनाया है वो जाइंट है और उसने इन सभी को एक पेट की तरह रखा हुआ, यानी वो sun god खुद गॉड वाली फीलिंग ले रहा है। तभी एक आवाज आती है जो मदद के लिए चिल्ला रही है और वो कोई और नहीं अपना टोनी टोनी चॉपर है जिसे एक केज में बंद करके रखा हुआ है। जोरो उसे निकालता, चॉपर इन्हें देखकर काफी रिलीफ फील करता है कि भाई मैं बच गया, वरना वो सोच रहा था कि वो यहीं पे मारा जाएगा। रूम का सारा सामान देखकर एक बात समझ आती है कि उस जाइंट ने इन सभी की ड्रेस बनाई है। usopp इसे देखकर कहता है कि वो sun god काफी स्किलफुल और डेलिकेट है और उसी जाइंट ने इन सभी को ड्रेस पहनाई है, इवन नामी को भी। हम सभी के लिए नामी क्या है और उसे वो दो बड़े रीजन कुछ भी नहीं लगे होंगे। एक की मोहब्बत दूसरे के लिए खिलौना होते, ये बात आज सच हो गई। उस जाइंट को नामी से फर्क भी नहीं पड़ा होगा, बट हमसे पूछो वो क्या है। तुम मुझे कमेंट्स बताओ तुम्हारे लिए नामी क्या है।
इस रूम में लीगो पीसेस पड़े जिससे उस टाउन को बनाया गया। ये लोग अब समझ चुके हैं कि वो जाइंट क्या कर रहा था, पर उसके अब वापस आने से पहले यहाँ से निकलना होगा। usopp टाउन में वापस जाकर इंफॉर्मेशन इकट्ठी करने को कहता है। ये सब आपस में बात कर ही रहे होते हैं, तभी तो जाइंट एनिमल रूम में आ जाते हैं। एक जाइंट स्नेक जो वर्ल्ड सरपेंट और दूसरा म्यूगिम एक जाइंट रेवेल है जिसने स्कल पहना हुआ है। स्नेक इनके ऊपर अटैक कर देता है, लूफी उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है और कुरो भी इनके ऊपर अटैक कर देता है। और ये दोनों इस टेम्पल के सोल्जर, इसके बारे में वो आदमी बात कर रहा था। लूफी पहली रैबिट को खा चुका था, ये लोग उसके लिए कौन सी बड़ी बात है। इसे देखकर एक बात क्लियर हो जाती है कि हमें आगे की हर चीज नॉर्स माइथोलॉजी पर मिलने वाली है और ये आर्क मेरे लिए काफी ज्यादा बढ़िया होने वाला है क्योंकि मुझे ये माइथोलॉजी वाला कॉन्सेप्ट काफी बढ़िया लगता है। इन दोनों जाइंट एनिमल पर सभी लोग धावा बोल देते और इस धूम चौकड़ी में रूम में आग लग जाती। हम रूम के बाहर देखते हैं कि कॉरिडोर से वही sun god आ रहा है और इस रूम के डोर पे जेड का सिंबल बनाया हुआ है। क्या पता ऐसे यहाँ पर और भी रूम हो। sun god ने ब्रुक की तरह कपड़े पहने हुए हैं, यानी वो डोफ्लेमिंगो वाले फर वाले। हाथ पे एक स्टिक है जिसपे सन का सिंबल बना है और एक स्कल मास्क पहना है, पर हमें ये पता नहीं चल रहा है कि sun god मेल है या फिर फीमेल, ही है या फिर she, him है या फिर हर। बस इतने ही होते हैं मेरे ख्याल से, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। sun god रूम में आकर उसकी हालत देखता है, कमरे में आग लग चुकी है, स्नेक और क्रो इन सभी पर अटैक कर रहे हैं। लूफी अपने गियर फाइव में और उस आग के बीच में हंस रहा है। लूफी डॉन पिस्टल से स्नेक को हरा देता है और जोरो उस जाइंट क्रो को रगड़ देता है। usopp चिल्लाता है कि sun god आ चुका है। हमें पता चलता है कि जाइंट स्नेक का नाम है हेलमुनगार्ड, जो नॉर्स माइथोलॉजी के जोरमुनगार्ड पर बेस्ड है, और क्रो का नाम है मुजिन, जो ओडन के रेवल पर बेस्ड है। स्ट्रॉयड sun god से बचने के लिए उसी मॉडल में वापस चले जाते हैं और उसी जाइंट कैट पर एक चमाट मारकर लोग उस पर बैठ जाते हैं। नामी एक मैप दिखाते हैं जो इस ब्लॉक वर्ल्ड का है। स्ट्रॉयड कैट पर राइड करते हुए आगे बढ़ते हैं, sun god उनके पीछे और टाउन के सभी लोग एंग्री sun god को देखते हैं। sun god काफी एंग्री क्योंकि इन लोगों ने उसकी कंट्री को डिस्ट्रॉय कर दिया। अब स्ट्रेट को पता है अगर वो स्ट्रेट दौड़ेंगे तो सामने एक और मिरर वॉल आएगी और वो डिसाइड करते हैं कि उस मिरर वॉल को तोड़कर वो बाहर निकल जाएंगे और sun god इन सभी का पीछा कर रहा है और इसी के साथ ये चैप्टर खत्म हो जाता है। एगेट की इंटेंस फाइट के बाद हमारा एक एडवेंचर वेट कर रहा है, एडवेंचर इन एल्बाफ, जो सबसे अलग होने वाला है। Are you excited? मैं तो काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ, खासकर ये माइथोलॉजी के रेफरेंसेस मुझे तो मजा देते हैं। और ये fake sun god might be Hel हो, the goddess of underworld, जो नॉर्स माइथोलॉजी में लोकी की बहना है और उसे भी एक स्टाफ के साथ डिस्क्राइब किया जाता है। उस, उसकी बॉडी एक कॉप्स की तरह, यानी हाफ फ्लैश हाफ बोन, और, और उसी को ढकने के लिए वो क्लॉक्स को पहनते हैं ताकि वो अपनी डिकेइंग बॉडी को छुपा सके। आफ्टर स्काइपिया लो तुम्हारे सामने आ चुका है एक और fake god with some crazy character design, और मुझे लग भी रहा है कि वही स्काइपिया वाली वाइब आ रही है। तुम्हें आ रही है कि नहीं? ईस्ट ब्लू वाली गैंग एक साथ फिर से आ चुकी है मजा करने के लिए और फेक sun god को टोई एनिमेशन बढ़िया मुजान स्टाइल में वॉक देकर एनिमे में काफी बैड सीन बना सकती है। चैप्टर काफी ज्यादा मजेदार था, नए कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हुए, टोटल फन था मेरे लिए तो। So that's all from my side, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ। एक और बढ़िया वीडियो तुम्हारा वेट कर रही है।